स्लाम अलेकम फ्रेंट्स आम टेक्निकल सज्याद उसन और वेलकम टो आवर यूट्यूब चेनल सिंधिया नाटेग आज की वीडियो में आपको बताऊंगा के विंडोज 8.1 की बूटेबल यूएस्बी के से बनाई जाती है अगर आपको पता नहीं के वीडियो बनी हुई है उसमें मैंने बता है कि वाट इस बूटेबल यूएस्बी उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है आप वहां से वह वीडियो चेक कर सकते हैं इस बनाने के लिए आपको इन दो फाइल की दरूरत पड़ेगी एक रूफस अप्रियर है और यह वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं और उन्हों को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं वह तरीका में आपको बता कर दू जैसे ही आ आपके सामने इसी स्क्रिन आ जाएगी उसके बाद फ्रेंट्स स्कोल डाउन करें और रूफस त्री पॉइंट पे किलिक करें और से पे कुलिक करें तो आपका फाइल डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और उसके बाद प्रेंट जैसे ही आप 8.1 वाले आयसों की लिंक् डिस PC हमारे कंप्यूटर पर क्लिक करें इसके बाद לLi, ब्रकर करें ए सिस्टेम डाइप है जो लिखा हुआ 3dus लिखा हुआ है तो 32 bit फाईट डाउनलौड करें अगर 64 bit फाईट करें सिस्टेम 64 bit फाईट करें छाइस इस पहीं आपको क्लिक करें और सेव फाइल पे ओके पे किलिक करेंगे तो आपका फाइल नाउलोड होना शुट गो जाएंगा यह फाइल मेरा अल्रेडी डाउलोड किया हुआ इसलिए मैं इसको कैंसल कर रहा हुआ तो फ्रेंट आप अपनी एप्लिकेशन ओपन करें डेक्स्टर फ्रेंट इसके बाद फ्रेंट्स यहां डेवाइस में आपको अपनी यूएस्बी से लेक करनी है और जैसे यूएस्बी में आप विंडोस 8.1 बूटेबल यह बना जाते हैं उसको प्लग इन करें अपने पीसी में लगाएं जैसा कि देखरें जैसे में यूएस्बी लगा इसने उटा दिया आप यहां से देख सकते हैं एक बात फ्रेंट्स और एक अगर आपकी यूएस्बी डेटा पढ़िए तो उसका बेक बना लें क्योंके बूटेबल यूएस्बी बनाने के दोरान आपकी जो य यहां जान जी पी जी और क्लिकरें प्रापर्टी पे क्लिकरें और उसके बाद यहां वालियम्स पे क्लिकरें तो आपको पार्टिशन स्टैल में नजर आ रहा है Master Boot Record अगर यहां पे GPT लिखा हो तो आप GPT सेलेक्ट करें अगर Master Boot Record MBR लिखा है तो आप MBR सेलेक्ट करें तो मेरा Master Boot Record MBR तो मैं MBR सेलेक्ट करूँगा उसके बाद इसको भी डिफाल्ट रहने थे और यहां पे आप कोई भी नेम दे सकते हैं जो आप देना चाहें और यहां NTFS और इसको भी डिफाल्ट रहने थे और स्टार्ड पे क्लिक करें तो यहां पे यह आपको बता रहे हैं अब आपकी USB जोए फार्मेट की जाएगी अगर आप फार्मेट करना जाएं अगर आपकी डेटा बढ़िए तो इसका फेले बेकप बना ले फिर ओके पे किलिक करें तो फेरेंस अभी इसको बूटेबल USB बनाने के लिए 15 से 30 मिनट ले सकता है तो मैं इसको फास्ट फारवर्ड करूंगा ताकि हमारा आपकुछ टाइम बच सके तो फेरेंस आपकी बूटेबल USB की रिएट हो चुकी है नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप बूटेबल USB से विंटो 8.1 के से इंस्टाल और एक्टिवेट कर सकते हैं